नमस्कार, economics for all Devendra channel में आपका स्वागत है। नोबेल पुरस्कार 2021 की घोषणा हो गई है। नोबेल पुरस्कार कमेटी के चेयरमैन थॉमस पर्लमैन ने आज मेडिसिन का नोबेल पुरस्कार की घोषणा की है। मेडिसिन का नोबेल पुरस्कार बैरूत, लेबनान में जन्मे अमेरिका के मॉलिक्यूलर बायोलॉजिस्ट और न्यूरोसाइंटिस्ट Ardem Patapoutian और अमेरिका के न्यूयॉर्क में जन्मे पैंसठ वर्षीय David Julius, जो कैलिफोर्निया विश्वविद्यालय में प्रोफेसर हैं, दोनों को संयुक्त रूप से मेडिसिन का नोबेल पुरस्कार दिया गया है। दोनों को ये पुरस्कार तापमान व स्पर्श के लिए रिसेप्टर्स की खोज के लिए दिया गया है। तापमान, दर्द, दबाव तीनों को ही हम छूकर महसूस कर सकते हैं। स्पर्श व गर्माहट की गुत्थी सुलझाने के लिए दोनों वैज्ञानिकों को नोबेल पुरस्कार दिया गया है। नोबेल पुरस्कार की शुरुआत वर्ष 1901 में हुई थी। शुरुआत में यह पुरस्कार भौतिकी, रसायन, चिकित्सा, साहित्य व शांति के क्षेत्र में दिया जाता था। वर्ष उन्नीस सौ अड़सठ में अर्थशास्त्र के क्षेत्र में भी नोबेल पुरस्कार देने की शुरुआत की गई।